हेलो गाइज मैं के भी अज मैं आप लोगों को बताऊंगी मैक्रोप्स इन एक्स्ट्रीम इन्वारामेंट तो आए सबसे पहले जान लेते हैं एक्स्ट्रीम इन्वारामेंट का मतलब क्या होता है एक्स्ट्रीम का मतलब होता है वैसा कंडिशन जहां कि आम तोर पे सारे और् एक्स्रीम इंवारामेंट के नहीं जानते हैं करते में और इसके बीखने इंवारामेंट में लूख भी in extreme environment that means high pH, high temperature, low pH, low temperature like that environment में जो भी organism ग्रो करते हैं उसे extremophilic organism या extremophiles बोला जाता है अब आजे जानते हैं कि इसमें कौन-कौन से conditions हैं देखें आप on the basis of temperature on the basis of temperature ये three types के होते हैं फर्स्ट आजाता है सेक्रोफाइल्स सेक्रोफाइल्स का मतलब होता है below zero degree celsius that means sacros का मतलब होता है cold ये एक Greek word से originate हुआ है जिसका सेक्रोफ का मतलब cold होता है और files का मतलब होता है loving that means sacrifice का मतलब वह बहुत जो cold loving organism होते हैं ये क्या करते हैं ये generally minus 20 से plus 20 degree पर ये survive करते हैं बट कुछ ऐसे होते हैं सेक्रोफ्रोप्स इसका मतलब होता है कि ये 25 degree celsius तक ग्रूफ कर सकते हैं सेक्रोफाइल्स और गैनिज्म में प्रोटीज एंजाइम रिलीज होता है जो कि बहुत ही important role play करते हैं ये cold environment बायोडिख्रेडेशन में काम आते हैं और इसके बहुत से सारे यूज Akos पे जानते हैं साक्रो फिल्ट ऑर्गेनिस्म कई जांपल साड़ी आइए अर्थो ब्ैक्रो येट अर्फिल्न आर्थaci करने एक्जांपल राधनायों चुपत्व मेंबर ऑफ जैंडरी नेरा धनेर, सूड़ा साड Chair Ch Tibci Ests इस्पे लोग एक्स्रीमोफाइलस नहीं मानते हैं कि इसके एक्जम्पल है और बैक्टिरियान गोला इसको折ूकर ہा है आया कि आया बातकिוס थर्मोफाइलस घो पर निवर फिपटी डिग्री पे जो भी ऑर्गैनिज्म सर्वाइब करते हैं उसे थर्मोफाइब करते हैं, जो भी थर्मोफाइब्स होते हैं, वो प्रोकेरियोटिक होते हैं, जेनरली इसका ग्रोविंग टेम्परेचर होता है, 50-85 degree Celsius इसके एक्जामपल है एक्टिनो मैसीटीज, फोटो सिंथेटिक और गैनिज्म, थर्मोफाइल्स बहुत सारे हॉट एरियास में परजेंट होते हैं like for example hot spring, other geothermal environment and human made hot environment में भी परजेंट होते हैं like for example thermal system, cold refuse piles, इन सारे चीजों में ये थर्मोफाइल्स परजेंट होते हैं आई अब बात कर लगते हैं on the basis of pH, pH के basis पे भी 3 types के organism होते हैं परहला तो acidophiles, acidophiles वैसे organism हैं जिसे pH value less than 5 चाहिए, मतलब कि उसे highly acidic pH चाहिए grow करने के लिए, अगर वो highly acidic pH ना मिले तो वो आप पे grow नहीं करेंगे, उसकी death हो जाएगी, तो इसमें क्या होता है, ये जो होते ह इसमें 3 से 4 pH के बीच में पाया जाते हैं, इसका habitat है, pine soils और सम लेग जो acidic होते हैं और acidic bag, इसके example है, बैक्टोडर्मा काउलो बैक्टर, ये बात करते हैं, अल्कलोफाइल्स के उपर, अल्कलोफाइल्स वैसे बैक्टरिया जो होते हैं, जो की best grow करते हैं, alkaline pH में, 8 से 8.4 pH क के बीच, इन सारे बैक्टरिया इसको अल्कलोफाइल्स बूला जाते हैं, ये maximum grow करते हैं, 7-9 pH बट कुछ ऐसे भी हैं, जो grow करते हैं, एभब 9.5 pH से, अगर ज्यादा pH मिला तो वो grow करेंगे, वरना उसकी death हो जाएगे, कुछ obligate अल्कलोफाइल्स होते हैं, जो की maximum pH 10-12 के बीच में सर्वाइब करते हैं, एल्कुलफाइल्स के एक्जामपल है, स्पैरिल्विना, स्पैसिज, क्लोस्ट्रेडियम, स्पैसिज, एटिसी, आई अभी थर्ड है, और नीट्रोफाइल्स, जो होते हैं, वो slightly acidic होते हैं, और इसे hyperthermophilic भी बोला जाते हैं, क्योंकि हाई होगा, वो उस जगह पे ज़्यादा ग्रो करते हैं, सब्मरीन हाइडो थर्मल सिस्टम, स्पैसिज, इस्ट्रिक्ली एंड एरोप्स होते हैं, आई अब बात करते हैं, उसके सॉल्ट का कंडिशन कहीं साथ चाहिए, उसके टाइप पे भी एक्ट्रिमोफाइल्स होते हैं, इ इस बीच में यहाँ पे यह बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं, अगर इस से अगर हाई रेंज मिला तो वो सभाइब नहीं करेंगे, इसके जो और राइबोजॉम होते हैं, इस बेक्टिरिया को हाई सल्ट कंसेंट्रेशन रिक्वाइर करते हैं, ताकि यह अच्छे से इस अच्छे से यहाँ पे वर्ट कर पाएं, इसके एक्जामपल है, इसके एक्जामपल है, इक्टो, थायो, डो, इस्पाइडा, हेलो बैक्टर, टेसी, पाई यह बात करते हैं, अन्दा बेसिस ऑफ प्रेशर, एक ही है, बेरोफाइल्स, यह वैसे एरगनेंज हैं, जिसको यह अच्छे से सर्वाइब कर पाते हैं, इसके एक्जामपल है, हेलो मोना सेल एरिया, तो यह यही थे हमारे एक्ट्रीम फाइल्स, अगर आप लोग को अच्छा लगा, तो लाइक कीजिए, सस्क्राइब कीजिए, और सेर कीजिए, थैंक्यू,